Welcome back to my YouTube channel world literature. आज टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है Samuel beckett. इनके बायोग्राफी को डिस्कस करेंगे, इनके मेजर वर्क्स को और एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से हम इनके बायोग्राफी को डिस्कस करेंगे। तो अपना लेक्चर जो है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोग Samuel beckett की बर्थ की बात करें तो उन अप्रैल थर्टीन नाइनटीन ज़ीरो सिक्स में डबलिन ireland में इनकी बर्थ हुई थी और ये irish play life play right थे, नॉवलिस्ट थे और साथ ही साथ पोइट थे। डबलिन में ireland की इनकी बर्थ हुई। उसके बाद अगर हम इनके एजुकेशन की बात करें तो इन्होंने अपनी अपनी जो अर्ली एजुकेशन है डबलिन से हासिल की और उसके बाद इनके इम्पोर्टेंट जो वर्क्स हैं या प्लेज हैं जो है वो अब्जर्डिस्ट पे बेस बेस करते हैं। जो अब्जर्डिज्म थ्योरी है या फिर अब्जर्डिज्म जो फ़िलासफ़ी है उस पर बेस्ड करते हैं। Waiting for Godot and Endgame, इसके अंदर ह्यूमन एग्जिस्टेंस के बारे में इन्होंने बताया है, मीनिंग के बारे में बताया है और फ्यूटिलिटी ऑफ लाइफ, इन सब चीज़ों को इन्होंने डिस्कस किया है। इनको नोबेल प्राइज़ जो है वो लिटरेचर में मिला था 1969 में, क्योंकि इन्होंने लिटरेरी वर्ल्ड में जो अपनी इतनी अमेजिंग कंट्रीब्यूशंस दी हैं उसकी वजह से। इनको इनकी अगर हम लोग राइटिंग स्टाइल की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा रिपीटेटिव लैंग्वेज का यूज़ करते थे, फ्रेगमेंटेड लैंग्वेज का इन्होंने यूज़ किया है और साथ ही साथ जो इनके एग्जिस्टेंशियलिस्ट व्यूज़ थे उनको शो करवाया है इनके अपने लिटरेरी वर्क्स में। साथ ही साथ इन्होंने अपनी डेथ तक जो है वो राइटिंग का और ऐसे मास्टरपीस क्रिएट करने का जो काम जारी रखा था और इनकी जो डेथ है वो दिसंबर 22, 1989 में हुई थी। उसके बाद अगर हम लोग फ़िलासफ़ी की बात करें जो कि है अब्जर्डिज्म। अब्जर्डिज्म एक ऐसी फ़िलासफ़ी है और ये एक ऐसी लिटरेरी मूवमेंट थी जो कि ट्वेंटी सेंचुरी में आई थी, जिसके अंदर इस बात को एक्सप्लोर किया जाता है कि जो ह्यूमन की एग्जिस्टेंस है वो इनहेरेंटली मीनिंगलेस है और इरेशनल है। मीन्स कि हमारी लाइफ का कोई मीनिंग ही ना हो। ऐसी सिचुएशंस कभी-कभी हमारी लाइफ में आ जाती हैं कि हम लोग सोचते हैं अब इसके बाद क्या, कि इसका कोई मीनिंग तो है ही नहीं, हम एग्जिस्ट ही क्यों कर रहे हैं, हम लोग जो भी कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। इन सब चीज़ों को जो है वो अब्जर्डिज्म का नाम दिया गया है कि जब इंसान ऐसे पॉइंट पे पहुँचे एज अ ह्यूमन बीइंग कि हमें अपनी लाइफ का जो मीनिंग है वो सर्च करना पड़े, कि हम हमें लगे कि हम without any purpose, without any aim जो है वो एग्जिस्ट कर रहे हैं और हमारी लाइफ का जो है वो कोई मीनिंग है ही नहीं। अब एब्जर्डिस्ट जो वर्क्स हैं वो ऐसे करेक्टर्स को डिपिक्ट करवाते हैं अपने वर्क्स के थ्रू कि वो ऐसी सिचुएशन में ट्रैप्ड हैं हमारे करेक्टर्स जो कि जिनका कोई लॉजिक नहीं है और कोई रीज़न भी नहीं है। Without any logic and reason वो ट्रेजिक कॉमेडी टाइप के कुछ प्लेज होते हैं, नॉवेल्स होते हैं और साथ ही साथ उसमें जो मेजर थीम होता है वो एब्जर्डिज्म का होता है कि करेक्टर्स जो हैं वो ऐसी पॉइंट पे हैं अपनी लाइफ के कि उन्हें लग रहा है कि हमारी लाइफ का कोई मीनिंग है ही नहीं। जैसे कि Samuel beckett और साथ ही साथ उनके ऑथर्स लाइक एल्बर्ट कैम्यूस, इन्होंने जो भी एब्जर्डिस्ट लिटरेचर में कंट्रीब्यूशन दी है उसमें उन्होंने टोटली एग्जिस्टेंशियल व्यूज़ बताए हैं, जैसे कि वेटिंग फॉर गोडोट है। अब वेटिंग फॉर जो गोडोट है उसके अंदर उन्होंने बताया है कि किस तरह से वो वेट करते रहते हैं, बट गोडो वहाँ तो कोई आता ही नहीं है, कि एक मीनिंगलेस उनका वेट है कि वो सुबह से शाम वो वहाँ पे खड़े हैं, अगेन डे नेक्स्ट डे भी वहीं पे खड़े हैं, बट उनको कुछ हासिल नहीं होता, कि एक मीनिंगलेस पर्पस के साथ वो वहाँ पे मौजूद है। उस मीनिंगलेस पर्पस के बाद अब हम बात करते हैं इसका एम क्या होता है कि जब भी कोई राइटर जो है वो एब्जर्डिज्म की जो थ्योरी है या फिर एब्जर्डिज्म की जो फिलोसफी है उसको यूज़ करता है इस बिलीफ को कि जो ट्रेडिशनल बिलीफ्स हैं और वो क्वेश्चन करता है नेचर ऑफ रियलिटी को कि एक्चुअली में रियलिटी है क्या, यानी कि इनका जो मेन पर्पज़ होता है वो यही होता है कि एक्चुअली में लाइफ का मीनिंग है क्या। ये लाइफ के मीनिंग को सर्च करते हैं और साथ ही साथ सजेस्ट करते हैं इंडिविजुअल के के इस अब्सर्ड वर्ल्ड के अंदर खुद का पर्पस खुद ही ढूंढना पड़ेगा, अपनी डेली लाइफ में, अपनी डेली रूटीन में खुद की सिचुएशन खुद क्रिएट करनी पड़ेगी, खुद की रियलिटी खुद को खुद ही बतानी पड़ेगी कि मैं इस वजह से इस वर्ल्ड में एग्जिस्ट करता हूँ और ये मेरा पर्पस है इस वर्ल्ड में एग्जिस्ट करने का। सो आई होप कि आपको इसकी समझ आ गई होगी इनके वर्क्स की और किस तरह से एब्जर्डिज्म की जो थ्योरी है वो Samuel beckett के जो मेजर वर्क्स हैं उन पे अप्लाई होती है, जैसे कि waiting for Godot, Endgame, इनको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो डिस्कस भी करेंगे। ये जस्ट राइटर का ओवरव्यू था। एक्चुअली जब भी हम कोई वर्क पढ़ते हैं तो हमें राइटर का ओवरव्यू लेना चाहिए ताकि एटलीस्ट हम उसको वर्क को पढ़ने के बाद अप्रिशिएट तो कर सकें राइटर को कि इस राइटर ने जो है वो कितना अच्छा लिटरेरी वर्क दिया है या फिर उसने सोसाइटी के कौन से पर्सपेक्टिव को हमारे सामने रखा है। साथ ही साथ राइटर की जो बायोग्राफी है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एमसीक्यूज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि एटलीस्ट जो हमारे राइटर हैं उसको इतनी तो अप्रिसिएशन मिल जाए कि जो रीडर है वो उसकी बायोग्राफी को पढ़ ले कि जो हमारा राइटर है उसने अपनी लाइफ के सर्कमस्टांसेस में कौन-कौन सी ऐसी सिचुएशंस देखी हैं, कौन-कौन से ट्रायल्स जो हैं वो राइटर ने फेस किए हैं और देन जो अपना मास्टरपीस है वो दिया है। सो आई होप कि आपको इसकी समझ आ गई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for.